बेस्ट और नथिंग अप्रोच पता है परफेक्ट कैसे करते हैं? चीजें करनी है, बिल्कुल सही है, पर करें कैसे? ये चल रही है एक सीरीज JEE 2023 की कंप्लीट स्ट्रेटजी और आज हम मिल रहे हैं इसके सेकंड एपिसोड। ये पूरी सीरीज को आप फॉलो कर सकते हैं। इस सीरीज की पहली वीडियो इस प्लेलिस्ट में है, जाकर इसको देख सकते हैं। बेस्ट और नथिंग अप्रोच। एक सिचुएशन इमेजिन करो, आपने ऐसे बहुत सारे बोर्ड के स्टूडेंट्स के बारे में सुना होगा जिनके सीबीएसई बोर्ड में 95, 96, 97 परसेंटेज आ जाती है, पर JEE में वो बहुत ही बुरा करते हैं। तो ऐसा कैसे हो जाता है? आप इमेजिन करो कि जिस बंदे के बोर्ड में 96, 97 परसेंट आ रहे हैं, उसको सिलेबस तो आता ही होगा ना, 96, 97 परसेंट या 100% सिलेबस आता होगा, पर फिर वो JEE में उतना बुरा क्यों परफॉर्म कर रहा है? उसका कारण है कि उसको JEE लेवल पर कुछ भी नहीं आता। कहने को उसे 100% सिलेबस आता है, JEE लेवल की बात करें तो उसको कुछ भी नहीं आता। इनफैक्ट जब हमें कुछ भी नहीं आता या को हर एक चैप्टर आता तो है, पर वो JEE के लेवल पर नहीं आता, आधा अधूरा आता है। तो क्या होता है, अपन को टेम्पटेशन होती है उसके क्वेश्चंस करने की। मैं अपने एक्सपीरियंस से बताता हूँ, मेरे टाइम पर सॉलिड स्टेट चैप्टर था, मैंने उसको बस कर लिया कि भाई चलो यार चैप्टर कर लेते हैं, क्या जा रहा है। अब क्योंकि मैंने वो चैप्टर किया था तो मैंने जाके उसका क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दिया। क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, डेड। अगर मैंने चैप्टर छुआ ही ना होता ना तो मैं उसको देखता भी नहीं, मेरा टाइम बचता वो अलग, ठीक है, और जो मार्क्स आते जीरो। अब मैंने क्यों किया, अटेम्प्ट कर लिया क्वेश्चन, तो पहली बात तो उसमें टाइम लगाया, दूसरा मार्क्स आए माइनस टू, क्योंकि गलत हो गया। आधा चैप्टर पढ़ के नेगेटिव मार्क्स की तैयारी होती है, इसलिए या तो मत ही पढ़ो और जो टाइम बच जाएगा उसमें बाकी बचे हुए चैप्टर को पूरा पढ़ लेना ताकि उसके क्वेश्चन हो जाए। This is best or nothing approach and only this approach can work in JEE mains and JEE. इस चीज में मुझे स्टूडेंट्स कहते हैं कि मैंने उनको एक प्रॉब्लम में डाल दिया कि मैं उनको कह रहा हूं कि हमेशा ही आपको शुरू से ही ADVANCED LEVEL पर चीजें करनी है, बिल्कुल सही है, पर करें कैसे? तो देखो, ADVANCED LEVEL पर आप सारा सिलेबस मत करो, आप शुरू करो एक चैप्टर से। एक चैप्टर आप ADVANCED LEVEL पर कैसे ले जा सकते हो? मे बी आप कहोगे कि यार मुझे बहुत सारा कुछ करना है सिलेबस, तो मेरे पास अभी टाइम बहुत कम है, तो मैं टोटल टाइम को डिवाइड कर देता हूँ नंबर ऑफ चैप्टर से, और जो बहुत कम टाइम बचेगा उसमें तो ADVANCED LEVEL हो नहीं पाएगा। आप कहोगे कि दो दिन तीन दिन में चैप्टर होना चाहिए, इतने में तो ADVANCED LEVEL हो नहीं पाएगा। भाई ADVANCED LEVEL दो तीन दिन में नहीं होगा, सात दिन में हो जाएगा, दस दिन में हो जाएगा। आप एक चैप्टर में अगर आप ADVANCED LEVEL अचीव कर लेते हो तो आपको पहली बात तो एक फ्रेमवर्क बन जाएगा कि चैप्टर को ADVANCED LEVEL पर कैसे करते हैं। वो फिर आप आगे के, जैसे मैथ्स का आपने एक चैप्टर अच्छे से ADVANCED LEVEL पर कर लिया, आपको पता है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने हैं, उसमें क्या माइंडसेट होना चाहिए, बुक के बैक एक्सरसाइजेज हैं उसमें क्या होना चाहिए, क्या क्या दिक्कतें आती है, सोल्यूशन किस तरह देखते हैं। क्योंकि आपने वो चैप्टर परफेक्ट कर रखा है तो आपको पता है परफेक्ट कैसे करते हैं।
और आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा कि यार जब मैंने पिछला चैप्टर परफेक्ट किया हुआ है तो मैं अगला क्यों नहीं कर सकता, और उससे अगला क्यों नहीं कर सकता, और उससे अगला क्यों नहीं कर सकता। धीरे धीरे जब आपका लेवल इस तरह बढ़ेगा तो एक टाइम आ जाएगा जब आपकी स्पीड और लेवल इस जगह पहुंच जाएंगे कि आप एक एक दिन में चैप्टर ADVANCED LEVEL पर निपटा रहे होगे। तो एक चैप्टर मास्टर कैसे करना है इसके बारे में बात करते हैं। आप क्या करो, आप एक दो बेस्ट वीडियो लेक्चर्स कहीं से भी ले लो, यूट्यूब पे ढूंढ लो, एक वीडियो लेक्चर्स की सीरीज आप देख लो उस चैप्टर की, आप वो देखते चलो। साथ में आपको बेस्ट बुक करनी है कोई बुक्स के ऊपर आप कहोगे तो मैं अगली वीडियो में बता दूंगा डिटेल में। आपको लेक्चर देखते समय नोट्स नहीं बनाने, आपको सिर्फ सुनने पर ध्यान देना है। और जो कॉपी पे अगर कुछ लिखना भी है ना, इफ एट ऑल, तो सिर्फ हेडिंग्स लिखो और फॉर्मूला लिखो, कहानी नहीं लिखनी, कहानी यहाँ लिखनी है, कागज पे लिखनी। ये वीडियो आप देखना, इस वीडियो में मैंने स्टूडेंट्स को बताया है कि नोट्स बनाना क्यों एक कंप्लीट टाइम वेस्ट है और आप उसकी जगह क्या कर सकते हैं। तो इस वीडियो को देखकर आप अपने सैकड़ों घंटे बचा सकते हैं। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में और सारी वीडियोस। आपको हल्के क्वेश्चन नहीं करने, आपको शुरू से ही हाई लेवल क्वेश्चन करने हैं। आप हाई लेवल क्वेश्चन से जूझोगे, आप हाई लेवल क्वेश्चन करने लग जाओगे। अगर आप हल्के क्वेश्चन करोगे तो हल्के क्वेश्चन में आपका सारा टाइम निकल जाएगा, फिर हाई लेवल का टाइम नहीं बचेगा, हल्के से कुछ होगा नहीं, आप फंस गए। जहां दिक्कत आए वहां सोल्यूशन देखो। सोल्यूशन के ऊपर आगे मैं आगे की वीडियो में बताने वाला हूँ। अपनी preparation में मैंने ऐसा ही किया। मैंने क्या किया कि कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, कॉम्प्लेक्स नंबर, इस तरह के जो टॉपिक्स थे उनको अच्छा कर लिया और देखा कि उसके बाद से जितने भी मॉक टेस्ट थे, पहली बात तो उन सब में मेरे से इन चैप्टर्स के क्वेश्चन होने लग गए क्योंकि मैंने इनको ढंग से किया था। तो क्या हुआ, एक तो हर एग्जाम में मेरे एक बेसिक लेवल से ऊपर मार्क्स आते रहे क्योंकि इनकी वेटेज भी बहुत ज़्यादा है। सेकेंडली मैंने कहा कि इन चैप्टर्स को मैंने अच्छे से पढ़ा, फिर इन चैप्टर के क्वेश्चन मेरे से मॉक टेस्ट में होने लग गए। अभी बहुत सारे मॉक टेस्ट में ऐसे क्वेश्चन हैं और चैप्टर्स के जो मुझसे नहीं होते। अगर मैं उन चैप्टर्स को भी ढंग से, जैसे मैंने coordinate geometry, complex number etcetera पढ़ा है, कर लूंगा तो मुझसे उन चैप्टर्स के क्वेश्चन भी एग्जाम में होने लग जाएंगे। एंड ऐसा हुआ। इससे इतना कॉन्फिडेंस मिलता है कि पढ़ने का मन करता है। आपसे जब एग्जाम में मॉक टेस्ट में क्वेश्चन होंगे ना, तो आप देखो, पता है आदमी परेशान क्यों होता है, क्योंकि भाई पढ़ने के बाद भी आप वो हाथा खार के मन मार के एक बार को पढ़ भी लेगा, तो मन नहीं करता मान लो किसी का करते ही, फिर वो पढ़ भी लेगा। पढ़ने के बाद जब रिजल्ट नहीं आएगा ना, उसके मॉक टेस्ट में क्वेश्चन नहीं होंगे, वो कहेगा भाई फिर बेकार ही है ना पढ़ना, और फिर उसका पढ़ने में बिल्कुल इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा। ऐसे ऐसे करके इंटरेस्ट मरता है। और अगर आपने सार्थक तरीके से, मीनिंगफुल तरीके से पढ़ लिया, आपके मॉक टेस्ट में मार्क्स आने लग गए, उसकी वजह से उस चैप्टर के क्वेश्चन, सिर्फ उन पर ध्यान देना मॉक टेस्ट के एनालिसिस में, मॉक टेस्ट के एनालिसिस को भी आगे बताएंगे हम। उस चैप्टर के क्वेश्चन अगर आपसे हो गए तो आपको ऐसा लगेगा कि भाई है यार पढ़ाई करके कुछ हो रहा है, आपका मन करेगा आगे पढ़ने का। आप जहाँ पढ़ते हो छः घंटे, वहाँ पढ़ने लग जाओगे दस घंटे, जहाँ दस घंटे पढ़ते हो बारह तेरह घंटे, एंड सो ऑन। आप जब एक चैप्टर अच्छा कर लोगे तो उसी चीज़ को आगे फिर आपको रेप्लिकेट करना है आगे के चैप्टर्स में। धीरे धीरे आपका सिलेबस अच्छा होता जाएगा। आप देखो ग्यारहवीं की शुरुआत में आपका लेवल क्या था, आप किस लेवल के नूब थे, हमें भी बताना। और मैं ऐसा था, मेरी नूबनेस का एक एग्जांपल दे देता हूँ कि एक क्लास में लड़की थी, वो पहले दिन क्लास के ना आ, टीचर ने पूछा होगा कि आप लोगों के स्कूल में क्या क्या चल रहा है, तो भाई मेरा स्कूल उस टाइम शुरू नहीं हुआ था, क्योंकि मेरा स्कूल जुलाई में शुरू होना था और वो था जून का महीना। वो लड़की कहती कि सर मेरे स्कूल में ना अभी डायमेंशनल एनालिसिस चल रहा है। मैंने कहा भाई ये कौन सी डायमेंशन का कौन सा एनालिसिस करने वाले हैं? और भाई ये तो बहुत मुश्किल चीज़ लग रही है सुनने में, एनालिसिस ऑफ डायमेंशंस। इस बारे में मैंने डोमिनेट जी किताब में बताया। बाद में आप भी जानते हो कि डायमेंशनल एनालिसिस कैसा चैप्टर है, कि वो सबसे आसान चैप्टर होगा पूरी जेई की फिजिक्स का। तो ग्यारहवीं में बंदा ऐसा नूब होके जाता है, क्वेश्चन बेसिक बेसिक भी नहीं होते, पर फिर धीरे धीरे मैच्योर होता है, स्पीड भी बढ़ती है। कहाँ ग्यारहवीं की शुरुआत में वेक्टर जो है चैप्टर को भी पंद्रह दिन में पढ़ाते हैं, और फिर कहाँ एंड होते होते रोटेशनल जो है चैप्टर भी दस दिन में निपटा देते हैं। एक बात याद रखना, अब यहाँ पर क्या होता है कि एस्पिरेंट्स को इन जनरल फोमो होने लग जाता है कि भैया तो कह रहे हैं कि सारा सिलेबस मत करो, पर जो करो वो ढंग से करो। अगर इस तरह मेरे कुछ चैप्टर छूट गए और उनके क्वेश्चन नहीं हुए, ऐसे ही सोच सोच के तो सब बच्चों का नुकसान होगा, और तुम अगर ऐसे नहीं सोचोगे तो तुम जीत जाओगे। क्योंकि मेरे, अगर मैं अपनी बात करूं, मेरे 2016 में 60% नंबर आए थे जेई एडवांस्ड में। 60% नंबर पर मेरी 247 रैंक आ गई। उस टाइम पर 50% नंबर पर भी दो, दो हज़ार समथिंग रैंक आ जाती। एक सेफ स्कोर है 50%, अगर आप जेई एडवांस में ले आते हो आपको आईआईटी ज़रूर मिल जाएगा। तो अगर आप रादर देन ये कि सारे चैप्टर्स करने, सारे अच्छे से करने, भैया ये क्यों ना टारगेट करें कि सारे चैप्टर करें और सारे अच्छे से करें, बिल्कुल करो, पर सारे अच्छे से करने के लिए कुछ अच्छे करके तो शुरू करो। ये नहीं ना कि सारे पहले घटिया तरीके से कर लिए और फिर किसी अगले जन्म से या छह, तीन चार जन्म बाद हम उनको फिर ढंग से करेंगे जब जेई हो जाएगा। शुरू से ही ADVANCED LEVEL पर करो, चाहे कम चैप्टर्स हो। ऑफकोर्स हमारी कोशिश रहेगी ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ऑफ चैप्टर्स करने। अगली वीडियो में मैं आपको पूरे छः महीने की टाइमलाइन और Roadmap बताऊंगा। मॉक टेस्ट इस तरह कैसे दें कि एंड में हमारे एग्जाम में real exam, real JEE mains और जेई एडवांस्ड में मार्क्स बढ़ जाएं। कल शाम मिलते हैं चार बजे, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
वाह जिंदल जी वाह।